नमस्कार, टीवी हंड्रेड में आपका स्वागत है और मैं वीरेंद्र गुप्ता। इस वक्त समूचे उत्तर प्रदेश में ही नहीं, जनपद मिर्जापुर में भी ऐसे तमाम छात्र हैं जो इंटर पास कर चुके हैं और उनके सामने और उनके अभिभावकों के सामने एक बहुत बड़ा चैलेंज है कि इंटर के बाद वो क्या करें, कौन सा कोर्स करें कि उनके भविष्य के लिए भी बेहतर हो और परिजन भी अपने आप को हर्षित महसूस कर सकें। हमारे साथ जीडी मेमोरियल कॉलेज के संस्थापक भी हैं और डॉक्टर राज राठौर साहब भी हैं, जिनसे हम जानने का प्रयास करेंगे कि इंटर के वो छात्र छात्राएं पास करने के बाद कौन सा करियर चुने कि उनके लिए बेहतर और उम्दा होगा। सर, आपका बहुत स्वागत है टीवी हंड्रेड में।
Thank you very much.
तमाम छात्रों के लिए क्या संदेश देना चाहेंगे जो इंटर पास कर चुके हैं, उनके लिए क्या बेहतर करियर होगा?
हाँ, तमाम लोग तो अभी ये भी सर नहीं जानते हैं कि इंटर के बाद कौन सा कोर्स करना चाहिए, कौन सा कोर्स नहीं करना चाहिए। और उनको ये लगता है कि मेडिकल की कोर्स करने में बहुत पैसे लगेंगे, हम कैसे करा पाएंगे मेडिकल के कोर्स। तो गवर्नमेंट की तमाम योजनाएं चल रही हैं, स्कॉलरशिप है, तमाम चीज़ें हैं। और इंटरमीडिएट के बाद क्योंकि बीए बीएससी की संख्याएं बहुत बढ़ गई है, उसके कारण ही बेरोज़गारी हुई है। तो मैं ये चाहूँगा कि इंटर के बाद जैसे हमारे पास डी फार्मा के कोर्स हैं, डीएमएलटी होता है, लैब टेक्नीशियन, वो अपना डीएमएलटी करने के बाद एक लैब खोल लें या एक लैब कलेक्शन सेंटर खोल लें, बड़े सेंटरों से अपना अटैच करके अपने लैब को चलाएं। और जैसे फार्मासिस्ट हैं तो अपना जो है एक फार्मा क्लिनिक भी चला सकते हैं, अपना मेडिकल स्टोर खोल सकते हैं। और मैं मेडिकल के कोर्स के लिए, चाहे वो डी फार्मा हो, जेएनएम एएनएम का कोर्स भी है हमारे यहाँ, और जेएनएम एएनएम के कोर्स में भी ये है कि उसमें स्कॉलरशिप की व्यवस्था है, सारी व्यवस्थाएं हैं। पहली चीज़ ये है कि GNM, ANM, D pharma, DMLT जितने भी कोर्स हैं उसमें सबसे पहले ये सोच लीजिए कि करने के बाद आप बेरोजगार नहीं बैठेंगे, क्योंकि हमारे यहाँ डॉक्टरों की कमी है। डॉक्टरों की अगर कमी है तो जाहिर सी बात है कि डॉक्टर के सपोर्टिव जो होते हैं, जो एएनएम होती हैं, जेएनएम होती हैं, जो फार्मासिस्ट होते हैं, जो आपके लैब टेक्नीशियन होते हैं या ओटी टेक्नीशियन होते हैं, जो भी हैं, वो भी तो उन्हीं के साथ जुड़ के ही काम करते हैं। तो जब उनकी कमी है तो ऑब्वियसली सी बात है कि उनकी भी कमी होगी।
जी डॉक्टर साहब, ये कितने जो है अवधि का कोर्स है और जो है कितना आसान है, ये कहाँ आपका जो संचालन हो रहा है, कहाँ पे लोग आके जानकारी और एडमिशन कर सकते हैं?
जैसे मेरी एक ब्रांच मड़िहान में अभी स्टार्ट मैंने किया है और यहाँ जो मैं सारीपुर एक पड़ता है, फॉरेस्ट ऑफिस रोड पे है, आ, सिविल लाइन से थोड़ा अंदर पड़ता है, बिल्कुल नियरेस्ट है, सिटी के पास है। तो ये तो मैं तीन चार साल से इसको चला रहा हूँ और अच्छे बच्चों के, काफ़ी बच्चों का भविष्य बना है। हमारे सामने जो है बच्चे पढ़े और अपना मेडिकल स्टोर चला रहे हैं, अपना जो है लैब चला रहे हैं या लैब कलेक्शन सेंटर खोले हैं या बड़े हॉस्पिटलों में काम करते हैं। मिर्ज़ापुर में जितने हॉस्पिटल हैं जाते हैं, हमारे बच्चे मिलते हैं तो हमको बहुत अच्छा लगता है कि चलिए जो है कम से कम हमने पढ़ाया और बच्चा जो है इस लायक हो गया।
जिस तरीके से डॉक्टर साहब का कहना है और मानना है कि पैरामेडिकल के क्षेत्र में अपार संभावनाएं हैं, असीम संभावनाओं के बीच आज बच्चे अपना कैरियर न सिर्फ संवार रहे हैं बल्कि अपने भविष्य को और उज्जवल भी बना रहे हैं। फिलहाल इस कोर्स के बाद, कोरोना काल के बाद इस मेडिकल के क्षेत्र में जो डिमांड्स बढ़े हैं पैरा मेडिकल में, आपको लगता है सर कि अब ये यही सुविधा और यही कोर्स करने के लिए लोग पहले बाहर और मेट्रोपॉलिटन सिटीज में जाया करते थे, अब ये सुविधा यहाँ मिल रही है?
Yes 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 यस यस बिल्कुल बिल्कुल, यहाँ पे ये सब कॉलेजेस नहीं थी।
डॉक्टर साहब एक अंतिम सवाल, कौन से छात्र इस कोर्स को कर सकते हैं? क्या इंटर किसी भी सब्जेक्ट से हो या सिर्फ बीएससी से ही हो तभी होगा?
हाँ, लड़कियों के लिए तो किसी सब्जेक्ट से, जैसे जीएनएम का कोर्स होता है, एएनएम का कोर्स होता है, तो वो किसी सब्जेक्ट से रहें वो कर सकते हैं नर्सिंग को। लेकिन डिप्लोमा या फार्मेसी के या टेक्नीशियन के जो भी कोर्सेज हैं उसमें मैथ या बायो टेन प्लस टू लड़कियां हो चाहे लड़के हों सारे कर सकते हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद आपने हमसे बात किया। तो आपने जिस तरीके से देखा कि अब जनपद मिर्जापुर में भी तमाम, जब से मेडिकल कॉलेज खुला है उसके बाद मेडिकल के क्षेत्र में भी जबरदस्त बूम देखा जा रहा है और तमाम छात्र छात्राएं यहाँ आके अपने कैरियर को संवारने में भी दिखाई दे रहे हैं। मिर्जापुर से टीवी हंड्रेड के लिए वीरेंद्र गुप्ता की रिपोर्ट।
जीडी मेमोरियल पैरामेडिकल कॉलेज के प्राचार्य हैं और हमारे कॉलेज में जो बच्चे इंटरमीडिएट पास कर चुके हैं उनके लिए बहुत ब्राइट फ्यूचर है हमारे यहाँ। और इसके लिए हमारे यहाँ B pharma, D pharma, DMLT, लड़कियों के लिए एनएम, जीएनएम और जितने भी पैरामेडिकल कोर्सेज होते हैं सब हमारे यहाँ पढ़ाए जाते हैं। जिससे दो साल में बच्चों का कैरियर बिल्कुल चेंज हो जाता है। हमारे मिर्ज़ापुर जनपद में बहुत से गांव ऐसे पिछड़े गांव हैं जिनको ये सुविधाएं पता नहीं है, बहुत दूर दूर जाते हैं पढ़ने, लेकिन हमारे यहाँ बहुत कम पैसे में अच्छी पढ़ाई होती है।